माता दुर्दुभी सत्य ही कह रहे थी यदि मैं इसे रोकने के लिए आगे बढ़ा और भूल से भी इसे मेरी उपस्थिती का आभास हो गया तो ये अचेता आवस्था में प्रभू श्री राम और लक्षमन भया की बली चड़ा देगा और फिर जिस प्रकार मेरे नेत्रों के समक्षिश शिविर से ले गया था ये प्रभू को उसी प्रकार यहां से भी ले जा सकता है मुझे पून तया सुनियोचित ठंग से कारे करना होगा हे माता आप तो स्वैं माता देवेश्वरी का अंश हैं आप इस संकट से उबरने का कोई मार्ग दर्शाएं क्रिपा करिये माता जारआ ए से अग्र से याई है बोत्र, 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 बोत्र माता प्रतीत हो रहा है माता का स्वर मातर मुझे ही सुनाई दे रहा है अन्य किसी को नहीं हाँ हनमान मातर तुम ही मेरा स्वर सुन पा रही हो अब ध्यान से मेरी बात सनू महीरावन महामाया भी है इसे मातर महामाया ही रोग सकती है मातर महामाया अर्थात माता माता, अब मैं जो करने जा रहा हूँ, उसके लिए मुझे खिशमा कीजिएगा अब मेरे पूजा कक्ष में कोई अन्य भी उपस्तित है किसने यहां आने का दुस्सा हज किया है, वो जो भी है, मेरे सामने आए ये मैं हूँ, पुत्र माता महा माया तुम इन परम-पवित्र मानवों की बली चढ़ाना चाहिए हाँ माता किन्तु रात्री तामसिक होती है इसलिए रात्री में बली चड़ाना उचित नहीं है बली चड़ाने के लिए प्रातहकाल की शुब बेला की प्रतीक्षा करो तभी तुम्हें उत्तम फल की प्राप्ति होगी तब तक इन शूर्वीर योधाओं को यहीं छोड़ कर बाहर जाओ और दुवार बंद कर दो क्या सोच रहे हो पुत्र? कक्ष से बाहर जाकर प्रतीक्षा करो प्रातहकाल ही पुना बली प्रक्रिया आरंब करना तब तक पूजा कक्ष में किसी को भी प्रवेश्मत करने देना माता मुझे ग्यात है कि इन दो महामानव की बली कोई साधरन बली नहीं है परन्तु मुझे ये ग्यात नहीं था कि इन दोनों की बली चड़ाने से पूर्व मुझे सुफल प्राप्त होगा सेक्णों वर्षों से मैं आपकी पूजा आराधना कर रहा हूँ परन्तु आज आपका स्वर सुनकर मैं धन्य हो गया माता आपके आदेश का फूर्वर्व से पालन होगा प्राताकाल ही इन दोनों की बली चड़ाई जाएगी जय माता महा माया माता की जय हो हाँ अब शीग रही प्रभु की मूर्छा तोड़ने होगी कोई और भी है कोई और भी है कख्षमे हे भगवान यदि इसने हनुमान को देख लिया तो अनर्थ हो जाएगा संदेह तो नहीं हो गया इसे कहीं सारा प्रयास व्यर्थ न हो जाए शमा करें माता आपकी उपस्तिती से संदेह में पढ़ गया था मैं संदेह यृचि कना भी वे दो घुचि के की लानी हो जैएग होोग त Hammire यृ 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 प्रभू, प्रभू नेत्र खोली प्रभू, प्राताकाल होने में अधिक समय शेश नहीं है प्रभू, उठीए प्रभू, उस राक्षस के आने के पूर भी हमें यहां से निकलना होगा प्रभू, अपने नेत्र खोलीए दुर्दुभी कहां जा रही हो तुम्हारे करण माता ने भली चड़ाने के लिए मुझे राता काल तक प्रतिक्षा करने का आदेश दिया ना ही तुम जल लाने में विलम करती और ना ही अर्द रात्री का उत्तम महुर्द निकल जाता और ना ही माता महामाया को उत्तम महुर्द की प्रतिक्षा करनी पड़ती बलो दुर्दभी बलो इस विलम के पीछे तुम्हारा क्या उत्देश था बलो क्यों किया तुमने ऐसा तुम्हारा ये मान तुम्हारे इस अपरात को सुईकारता है और इस अपरात का धंड है तुम्हारे मिटती हूँ यू यू यार यार प्रभु जागे प्रभु प्रभु आपके बिना ये हनुमान कैसे कुछ कर पाएगा प्रभु उठिये उठिये न प्रभु प्रभु आपके सुरक्षा नहीं कर पाया मैं इस एक भूल के लिए मुझे इतना बड़ा दंड मत दीजिये प्रभु प्रभु अपने नेत्र खोलिए एक बार जाग जाएए प्रभु जिससे कि आपका ये अप्राधी सेवक आप दुनों को अपने कांधों पर बिठाकर यहां से ले जा सके प्रभु प्रभु उठिये प्रभु उठ जाएए इतने प्रयासों के पस्चात प्रभु और लक्ष्वान भाया की अचेता अवस्ता तो तूट जाने चाहिए थी ये सूत्र कैसा पूर्व में तो कोई बंधा नहीं था प्रभु श्री राम और भ्राता लक्ष्मन के हाथों में दुष्ट मही रावण ने माया के द्वारा इन्हें अचेत कर दिया है अवश्य ही ये कोई माया भी बंधन है जिसके कारण गहन निद्रा में चले गए हैं दोनों अच्छा तो इस माया भी बंधन ने लक्ष्मन भाईया और प्रभु के चारों और कोई माया भी आभा का सुरक्षा वियू बना रखा है अभी खंडित करता हूं इसे अंति ववसर दे रहा हूं बताओ इस विलंब के द्वारा क्या शड्यंत्र तुमने रचा है बोलो तुम नहीं बताओगी तो मेरा निष्ठावान सेवक मकरद्वज तुमारे इस शड्यंत्र के बारे में अवश्य ही चानता होगा वो मुझे बताएगा और यदि तुमने कोई चत्राई की है तुम्हारी मिलत्यों जिछ मैं विछी तुम्े परे शर धुमनी कूछ्डिस निष्चित्रिण विडिएश। विडि तुम्हारी एक्योच्योच्योच्योच्योच्योच्ड़ क fragen मा कर दो आज आश्चर ये है मेरे एक बार पुकारने पे प्रचंड वेक से आने वाला मकर द्वज आज मेरे बार बार पुकारने पे नहीं आया कि क्या वो भी तुम्हारी भाती मेरे विरुद्ध शड्यंत रच रहा है यदि मेरे विरुद्ध कोई शड्यंत रच रहा है तो प्राता काल में दो बलियां नहीं और भी बलियां अर्पित करूँगा माता महा माया के चर्ड़ों में और तुम्हारे पती का शीश काट कर चढ़ाऊंगा तुम्हारे पुत्र के रक्त से अभिशेख करूँगा माता महा माया का सत्व क्या है मुझसे नहीं छुप सकता है यह शड़ियंत अन्य था यह दुर्दुभी बिना जल्दी यह दोहर से क्यों लोट जाती है कि यह जब तक संपूल सत्य मेरे सामने नहीं आता तब तक तुम यहां से हिल भी नहीं बावगी कि यह दुप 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 यह महापाताल के महारक्षक, महावीर, मकरदवच की ये दशाव मकरदवच ये क्या हो गया तुम्हें, किसने ये किये तुम्हारे साथ, बोलो तुमसे अधिक बल्वान यहाँ कौन आ गया है चुप क्यों हो मकरदवच, बोलो कौन है वो जो महापाताल के सातों तलों को पार करके यहां तक पहुचा है जिसने शिव तुला विफल करके महाविनी दानव महापाताल सेना हिम द्रिष्टी और महापंच दातु जैसे दानव को पराश्ट कर यहां तक आने का किसने दुस्ता हस किया है बोलो मकरद्वज बोलो और जो भी बोलना सत्य ही बोलना आप स्वामी है मेरे आप से सत्य ही कहूंगा वो कोई अन्य नहीं मेरे पितश्री, मेरे पितश्री श्री राम दूत महाबली हनुमान रूमान महाबली, हनुमान महाबली, हनुमान हनुमान हे माता मेरे प्रभूश्री राम और भईया लक्षमन को इस मायावी बंधन से मुक्त कराने में मेरी सहायता करें व sevक ए हुआएगाई ताल इंड्याटब ारभूश्रिश्रिश्रिश्रिश्रिश्र लक्राफ से कुमन रप Panama रपρωार रपाईह से कट लाई decidbon प्रणाम माता प्रणाम माता इसे स्पर्ष मत करना हनुमान दुष्ट महीरावण ने इन दोनों के चहुओर ऐसा मायावी रक्षा कवच बना दिया है किसे स्पर्ष करते ही इसका विप्रीत प्रभाव पड़ेगा धन्यवाद माता जो आपने मुझे इस अनिष्ट से बचा लिया मैं तो मात्र प्रभु श्री राम और भया लक्षमन को यहां से बंधन मुक्त करके ले जाना चाहता हूं जबकि आपका भक्त महीरावन इनके रूप में साक्षा धर्म की बली चढ़ाना चाहता है माता तुम्हें ग्यात नहीं है अनुमान महीरावन भले ही भक्त है मेरा किन्तु उसके आत्याचार एवं दुराचारों से अर्जित किये हुए भोग प्रसादों के कारण मेरा ये मंदर दूशित हो चुका था जो प्रभु श्री राम लक्षमन और तुम्हारे पावन्स पर्ष से अब पवित्र हो गया है माता ये पवित्रता प्रभु श्री राम के कारण ही है हाँ हनुमान दुष्ट महीरावन बार बार मेरी कठोर भक्ती करके मुझसे इच्छित वर प्राप्त करता रहा है और विधी का विधान है कि तपस्या का फल देना ही पड़ता है हनुमान किन्तु अब महीरावन के पापों का घड़ा भर चुका है हनुमान वही महाबली हनुमान जो सबको परास्त करके यहां तक आप पहुँचे हैं और मुझे भी इस विकट बंधन में बांध कर विवश कर दिया नहीं यह असंभाव है मेरे पिता महाबली संकट मोचन है सबके संकटों का मोचन करने वाले उनके लिए कुछ भी असंभाव नहीं है और जब स्वयम उनके प्रभू श्री राम संकट में हो तब तो उन्हें स्वयम परमात्मा भी नहीं रोख सकते किन्तु इस समय कहा है ये वानर मुझे बांधने के पस्चात वो प्रभू श्री राम और लक्षमन को मुक्प कराने के लिए राजभवन की ओर किन्तु रात्री तामसिक होती है इसलिए रात्री में बली चड़हना उचित नहीं है बली चड़हने के लिए प्रातहकाल की शुब वेला की प्रतीक्षा करो तब तक इन शूरवीर योधाओं को यहीं छोड़कर बाहर जाओ तो वो माता महा माया का स्वर नहीं था उस मरकट के द्वारा किया हुआ चल था अब उसका अंच समय आ गया है वो स्वयम ही मुख की ओर चला रहा है उसकी मृत्यू के पश्चाथी श्री राम एवं लक्षमन उसकी माया से मुक्थ हो पाएंगी और तभी तुमेंने यहां से ले जा सकोगे हनमान इसलिए सर्व प्रथम तुमें उसका अंत करना होगा ऐसा ही होगा माता किन्टु स्मरंड रहे हनमान उस पर महादेव की भी विशेश क्रिपा है अतह महादेव की पंच भूत आर्ती करके ललकारने वाला ही उसे मृत्यू देने में सक्षम हो सकता है धन्यवाद माता सावधान हो जाओ हनमान समय आग्या है उसके अंत्का विजई दूब अन्यवाद सावधान यहां तक तो मात महादेवी आ सकते हैं फिर यह मरकट यहां तक कैसे आगया असंभाव मर का ढोकर सिह की माद में प्रवेश किया है तुमने और अब सिह की मुँ में हाट डालने का दुस्ता हस कर बैठे सेंग के मुँ से निवाला छीनना सहज नहीं होता हनुआन सेंग नहीं गीदड हो तुम भिरू जो मेरे प्रभूश्री राम को अचेत करके छल से यहां ले आए मेरे प्रभूश्री राम धर्म की साक्षात प्रतिमूर्ती है इनहें अपने पापी उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए यहां पर लाकर बहुत बड़ी भूल की है तुमने बूल तो तुमसे हुई है अहनुवान जो तुम यहां चले आए और अब तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे प्रभू की भी पली चड़ेगी सर्वप्रथम तुम्हारा रक्त अर्पित करूँगा माता महा माया के चर्णों में स्वयम को देवी माता का भक्त कहते हो और इतना भी नहीं जानते कि माता के मंदिर में उनकी भक्ती की जाती है युद्ध नहीं अब भोगोगे अपने कुकर्मों का भल स्वयम को देवी माता का भक्त कहते हो और इतना भी नहीं जानते कि माता के मंदिर में उनकी भक्ती की जाती है युद्ध नहीं अब भोगोगे अपने कुकर्मों का भल राव इयाह!! राव! . . . . जाओ एए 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 जाए श्री राफ मैं तो तुम्हें अपने माया लोक ले जाकर ही मारूंगा मैं जाए जाए वाए ! महा पाताल के सातों तलों को पार करके मेरे सारे महा बली राक्षसों का वद करके अपने आपको बहुत बड़े शूरबीर समझ रहे हो ना अब दिखाओ अपना बल यहाँ पर जिसके लिए तुम्हें संपूर संसार संकट मोचन महा बली हनुवान कहते हैं मैं यहाँ अपना बल दिखाने नहीं अपने प्रभू एवं लक्षमन भाया को मुक्त कराने आया और उन्हें मुक्त कराने से मुझे कोई नहीं रोक सकता महीरावन पर एफ हए इए इए थ्व स्तुम्हें थ्थ venड़ा हुआरो वकॉल खराई, आप जरए बुल सुटराइ ह loro सुटरा लंग राम दूत हनुमान को घुटनों के बल जुकाना इतना सहज नहीं है मुर्ख राक्षास अब तुम्हें सत्य में ही धूल में मिटा देगी मेरी ये गदा मुझे धूल में मिलाना तुम्हारे वश में नहीं है वानर उसके लिए तुम्हें मेरी तरह दीवड़ता चाहिए ये तो चारों तरफ से आ रहा है तीवरता नहीं तुम्हें मारने के लिए मन की एकागरता चाहिए ये तुम्हें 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 त राम्दू थनुमान, तुमारे प्रहादे हैं! मुझे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा झाँ… अवश्य ही इसकी मायावी प्राण शक्ति इसके शीश में है मैं अभी इसकी प्राण शक्ति को नश्ट करता हूँ इस वार से भी इसका अंत नहीं हुआ इस महापाताल का महा मायावी राजा महिरावर हूँ मैं मुझे आहद करना इतना सहच नहीं है मेरे महाप्रेतो पकर लो इस वानर को मेरे इन राक्षसी प्रेतों की पकर से आज तक कोई नहीं छूट पाया अब मैं बली चड़ाऊंगा उस राम की और उसके अनुच लक्षमण की धर्म की शक्ति के समक्ष तुम्हारे इन मायावी प्रेतों की शक्ति तनिक भी नहीं चलेगी महिरावर जाए स्री रहाँ पानर सरप्रतम तुम्हें मिर्ट्यू के मुख में पहुचाना होगा नित्यू का समय तो तुम्हारा आ रहा है महिरावन जब तक तुम्हारी मायावी शक्ति तुम्हें पुनह जीवन देगी तब तक मैं देवी महा माया के बताए अनुसार भोले बाबा की पंच भूत आरती संपन्न कर लूँगा महिरावन आरती के लिए सबसे पहले मुझे शिवलिंग की व्यवस्ता करनी होगी कहां मिलेगा शिवलिंग भोले बाबा तो कणकण में है प्रणाम भोले बाबा हे पंच भूत तत्वों के अधिश्ठाता प्रभु श्री राम को बचाने के लिए मुझे भोले नाथ बाबा की पंच भूत आरती करनी है मेरी सहायता करें देवी देवताओं हे प्रित्वी देवी भूमी से पाप का बोज उतारने के लिए मुझे भूमी तत्व प्रदान करने की कृपा करें हे वायू देव पाप करमों से वातावरण प्रदूशित हो चुका है जिसे शुद्ध करने के लिए मुझे वायू तत्व प्रदान करें हे अगनी देव अधर्म को अगनी में भस्म करने के लिए मुझे अगनी तत्व प्रदान करें हे बरुर्देव अत्याचार एवं अनाचार से अपवित्र हुए जल को पवित्र करने के लिए मुझे स्वच जल प्रदान करें हे इंद्रदेव राक्षसों के अत्याचारों के कारण राहिमाम एवं चितकारों की ध्वनी से आकाश में प्रसारित होने वाला नाग तत्व प्रदूशित होता रहता है अतहा इन राक्षसों के अंत के लिए ब्रह्माड में प्रसारित होने वाला ब्रह्मनाद तत्व प्रदान करें मुझे पंच तत्व प्रदान करने के लिए आप सब देवताओं को धन्यवाद महिरावन वध मरम जो जाने देवों को हनुमत आभाने पंच तत्व शिव आर तिलाए ओम अनल भूजल वायू पाए ये गाधा महाबली हनुमत की रुचकल लीला राम भगत की जै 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 रगुनंदल्य राम जै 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 महाबली हनुमाद जै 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 रगुनंदल्य राम जै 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 महाबली हनुमाद ओम नागेंद्र हाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय। ओम नमः शिवाय। तो वानर को ग्यात हो ही गया कि मेरे वद के लिए पंचभूत आरती आवश्यक है। परंदू और भी कुछ है जो इसे ग्यात नहीं है। इसकी पंचभूत आरती पूर्ण होने से पूर्व मैं प्रित्वी से बाहर निकल जाओंगा। क्योंकि प्रित्वी को तो मैं बल्यवस्था से ही इस प्रकार खोट कर निकलता हूँ। जैसे चल की लहरों को भेदता हुआ कोई निकल जाता है।